Hello everyone, once again welcome back to NPC. So बच्चा class-11th का new chapter, chapter 4 motion in a plane आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में chapter first, second and third complete कर लिया है, उसके सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लिया है। आई होप आपको उसके सारे पॉइंट्स क्लियर हैं। एंड जैसा कि मैंने कहा था कि हमारे आने वाले वीडियो लेक्चर्स में इन सभी चैप्टर्स के वन शॉट वीडियो आएंगे एंड वन शॉट वीडियो के जस्ट बाद हमारा न्यूमेरिकल पोर्शन होगा। Okay, so wait and watch. And, uh, आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं motion in a plane, ठीक है। तो उसको समझने के लिए हम लास्ट लेक्चर में थोड़ा सा कनेक्ट करते हैं, ठीक है। हमने motion in a straight line पढ़ा था। Motion in a straight line में हमने क्या सीखा था कि जो डायरेक्शंस होती हैं, हमें physical quantities, सभी physical quantities देखी थी, फंडामेंटल डिराइव्ड क्वांटिटीज, ठीक है। फॉर एग्जांपल हम मास ले लेते हैं, ठीक है। तो मास का हमने क्या देखा था, डायरेक्शन होता है या नहीं, ठीक है, नहीं होता है, मास का नहीं होता है। अ-, अगर बात करें वेलोसिटी की तो वेलोसिटी का डायरेक्शन होता है एंड न्यूमेरिकल वैल्यूज़ होती है, न्यूमेरिकल वैल्यूज़ को ही हम मैग्नीट्यूड कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ होता क्या है कि जो पर्टिकुलर डायरेक्शन होती है, ठीक है, मीन्स स्ट्रेट लाइन में हमारी जो डायरेक्शंस हैं पॉसिबल हैं वो ओनली टू हैं, ठीक है। मीन्स या तो पॉजिटिव डायरेक्शन में जाएंगे या नेगेटिव डायरेक्शन में जाएंगे, ठीक है, या तो फॉरवर्ड जाएंगे या बैकवर्ड जाएंगे या अपवर्ड या डाउनवर्ड, ठीक है। ओनली टू पॉसिबिलिटीज़ हैं। कहाँ पर, जब हम मोशन करें इन अ स्ट्रेट लाइन में। But in case of motion in a plane there will be different things, ठीक है। यहाँ पर चीज़ें डिफरेंट हो जाती है, यहाँ पर भी डायरेक्शन मैटर करती है, बट यहाँ ओनली टू डायरेक्शंस पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हम यहाँ टू डी की बात करें, टू डायमेंशंस की बात कर रहे हैं, ठीक है। Motion in a plane में हम टू डी की बात करेंगे एंड थ्री डी में भी होता है, ठीक है। थ्री डी के लिए भी एक्स वाई जेड तीन डायरेक्शंस होते हैं, थ्री डायमेंशंस आ जाते हैं, तो वहाँ भी चीज़ें डिफरेंट होगी। क्लियर है। अब हम इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, ठीक है, क्या कौन-कौन से पॉइंट्स हैं जो हम इस चैप्टर में कवर करेंगे। तो हम सीखेंगे कि vectors क्या होते हैं, ठीक है, vectors का रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, why do we have need vectors, ठीक है, वेक्टर की ज़रूरत क्यों पड़ी, vectors के एडिशन सब्ट्रैक्शन हम कैसे कर सकते हैं, वेक्टर का प्रोडक्ट हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है, एंड वेक्टर की जो law of addition and subtraction है वो हम कैसे फॉलो कर सकते हैं, एंड यस एप्लीकेशंस या फिर बोल सकते हैं हम examples of motion in a plane, projectile motion as well as circular motion, ठीक है। Projectile motion and circular motion ये दो एग्जाम्पल्स हैं जो कि आपके चैप्टर, चैप्टर 4 में दिए गए हैं, ठीक है। तो हम वेक्टर के बाद वेक्टर के बेसिक्स पढ़ने के बाद में हम इन टू एप्लीकेशंस को करेंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो लेक्चर में हम सीखेंगे vectors क्या होते हैं, ठीक है, why do we है नीड vectors, वेक्टर की ज़रूरत क्यों पड़ी, and representation of vector and types of vectors. In points को हम आज के वीडियो लेक्चर में कवर करेंगे, ठीक है। धीरे धीरे आने वाले वीडियो लेक्चर्स में आपको वेक्टर का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। I hope आपको vectors का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, कोई भी डाउट नहीं रहे, ठीक है। तो आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। सो बच्चा, my name is Trupti and I am going to start today's lecture. So introduction में बेसिकली हम सीखेंगे कि why do we have need vectors, हम vectors का यूज़ क्यों करते हैं, ठीक है। तो हमने लास्ट वीडियो लेक्चर में physical quantities के बारे में सीखा था, ठीक है। physical quantities हम स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से, ठीक है। इंट्रोडक्शन, अब सबसे पहले थोड़ा सा लास्ट लेक्चर से कनेक्ट करते हैं, ठीक है, क्योंकि physics में ये होता है कि हर चैप्टर एक दूसरे से कनेक्ट होता है। अगर आपको motion in a straight line नहीं आया है समझ में, तो आप motion in a plane को इजीली नहीं समझ सकते, ठीक है। तो अगर आपने स्ट्रेट लाइन के वीडियो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो पहले वो वीडियो लेक्चर्स देखिए, then come to this class. Okay, introduction. Introduction में हम बात कर रहे थे physical quantities की। हमने physical quantities के बारे में ये पढ़ा था कि physical quantities are the combination of numerical value and unit, ठीक है। ये हमने इनिशियली फर्स्ट लेक्चर में देखा था। न्यूमेरिकल वैल्यू एंड यूनिट का कॉम्बिनेशन या मल्टीप्लिकेशन होता है physical quantity, ठीक है। यानी कि एन का मतलब है यहाँ न्यूमेरिकल वैल्यू, न्यूमेरिकल वैल्यू भी बोल सकते हैं या फिर इसे हम मैग्नीट्यूड भी बोल सकते हैं, ठीक है। इसी को आप मैग्नीट्यूड बोलेंगे आगे, and this is a unit, ठीक है। एग्जाम्पल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप मार्केट गए, आपको फाइव के जी शुगर लाना है, ठीक है। आपने क्या किया, फाइव के जी शुगर लेने के लिए आप मार्केट गए, तो यहाँ five is the numerical value and K G is the unit. So आपके पास कंप्लीट इंफॉर्मेशन है, आप शॉप जाएंगे शॉप पर एंड फाइव के जी शुगर लेकर घर वापस आ जाएंगे, ठीक है। आपके पास कंप्लीट इंफॉर्मेशन है, अब यहाँ किसी डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होगी, ठीक है। आपको सिर्फ फाइव के जी शुगर लाना है तो आप शॉप पर जाएंगे और फाइव के जी शुगर लेके वापस अपने घर पर आ जाएंगे। बट ऐसा कहें कि आप फाइव के जी शुगर, ठीक है, फाइव के जी आपको शुगर तो लानी है, बट एक पर्टिकुलर शॉप से, ये आपका घर है और ये जो शॉप ए है, आपकी मॉम ने बोला है कि आपको यहीं से लानी है, इसी शॉप से लानी है। अच्छा, आपको नहीं पता है शॉप कहाँ है, ठीक है, किस डायरेक्शन में है, घर से किस डायरेक्शन में है, तो आपकी मम्मी ने बताया कि आप घर से पहले राइट जाएं, ठीक है, फिर लेफ्ट जाएं, फिर राइट जाएं, थोड़ा सा आगे ही आपको शॉप ए मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ किसकी ज़रूरत पड़ी? डायरेक्शन की, ठीक है। अगर आपके पास डायरेक्शन नहीं होती तो आप इजीली शॉप ए पर नहीं पहुँच सकते, पहुँच तो जाते बट काफ़ी डिफिकल्ट चीज़ का सामना करना पड़ता, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ डायरेक्शन की ज़रूरत पड़ी। डायरेक्शन की ज़रूरत इसीलिए पड़ी कि आप किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर इजीली मूव कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ आप घर से गए, आपको डायरेक्शंस पता है तो आप इजीली शॉप ए पर जा सकते हैं, बट अगर डायरेक्शन ही नहीं पता है तो आपको काफ़ी प्रॉब्लम्स आएंगी। तो यहाँ पर डायरेक्शन की ज़रूरत पड़ी, बट इस पॉइंट में, इस एग्जाम्पल में डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ी। So we are concluded from this example, कुछ physical quantities में डायरेक्शन की ज़रूरत होती है एंड कुछ physical quantities में डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। यहाँ से हमने ये कंक्लूजन निकाला कि कुछ क्वांटिटीज़ में डायरेक्शन की ज़रूरत होती है एंड कुछ क्वांटिटीज़ में डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो इसी के बेसिस पर हमने two quantities, two physical quantities ली हैं, ठीक है, that is scalar quantities and vector quantities. अब स्केलर क्वांटिटी और vector quantities में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है, हम स्केलर quantities और vector quantities को one by one point wise समझते हैं, ठीक है। स्केलर क्वांटिटी एंड ये आपकी है वेक्टर क्वांटिटी। ओके, देखो डिफरेंस क्या होता है कि स्केलर क्वांटिटी में आपका ओनली मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है, only it has only magnitude, scalar quantities on has only magnitude, but vector quantities में बात अलग हो जाती है। यहाँ मैग्नीट्यूड तो होता ही है, मैग्नीट्यूड तो होता ही है, बट डायरेक्शन भी ऐड हो जाती है। क्या होती है? डायरेक्शन भी ऐड हो जाती है। अच्छा, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन किसी भी physical quantities में है तो आप उस क्वांटिटी को वेक्टर क्वांटिटी कह सकते हैं क्या? श्योरिटी से कह सकते हैं? नहीं, ठीक है। अगर आपके पास ये टू थिंग्स हैं तब भी आप किसी क्वांटिटी को श्योरली हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकते हैं कि ये वेक्टर क्वांटिटी है। बट एक और पॉइंट इसमें ऐड होता है, वो है obeys vector law of addition, ठीक है, vector law of addition means वो physical quantities जो vector law of addition को फॉलो करती हैं, जिनमें मैग्नीट्यूड होता है और जिनमें डायरेक्शंस होता है। ये थ्री स्टेप्स अगर किसी physical quantities फॉलो करती है then we sure about that quantity is said to be a vector quantity, ठीक है। बट स्केलर में ओनली मैग्नीट्यूड होता है, ठीक है। अब स्केलर में एडिशन और सब्ट्रैक्शन कैसे होगा? सो एडिशन के लिए सिंपली जो बेसिक अलजेब्रा हम यूज़ करते हैं, ठीक है, बेसिक अलजेब्रा जो हम यूज़ करते हैं वही होगा, ठीक है। मीन्स अगर आपको फाइव के जी को टू के जी में ऐड करना है तो आप सिंपली फाइव प्लस टू कितना, सेवन के जी, ठीक है। तो सिंपल जो आप एडिशन करते हैं, जो आप सब्ट्रैक्शन करते हैं, वही आपको स्केलर quantities में करना है। बट vector quantities में डिफरेंट थिंग्स हो जाती है। यहाँ vector law of addition follow होता है और ये जो एडिशन के लॉज हैं ये जनरली हमारे जो बुक में हैं वो टू लॉज हैं, ठीक है। फर्स्ट है लॉ ऑफ ट्रायंगल, ठीक है, law of triangle, and second है लॉ ऑफ पैरेललोग्राम, ठीक है, लॉ ऑफ पैरेललोग्राम। इन टू लॉज को हम आने वाले लेक्चर्स में समझेंगे, ठीक है। अब स्केलर क्वांटिटी के एग्जांपल्स क्या हो सकते हैं? तो स्केलर quantities में डिस्टेंस हो सकता है, ठीक है, एंड मास होता है, ठीक है, और भी बहुत सारी physical quantities हैं। अब यहाँ स्पीड भी होगा, ठीक है, कि स्पीड में डायरेक्शंस नहीं है। अब वेक्टर क्वांटिटी के कुछ एग्जांपल्स ले लें, जैसे डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट में आपका फाइनल एंड इनिशियल पॉइंट ही कंसीडर होता है, ठीक है। So it is a vector quantity. Displacement हो गया, वेलोसिटी हो गया एंड एक्सेलरेशन हो गया, ठीक है, एक्सेलरेशन एंड फोर्स। सो ये basically some physical quantities they are follow scalar scalar laws and vector laws. Okay, clear है? आई होप आपको स्केलर एंड वेक्टर का जो डिफरेंस है वो क्लियर होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं representation of vectors. Representation of vectors, representation of vectors, ठीक है। तो जनरली vectors को प्रेजेंट करने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए हम एरो का यूज करते हैं, ठीक है, एरो का यूज करते हैं इस तरह से। ये वाला जो पोर्शन है this is called head, okay, and this one is tail, ठीक है। एंड इस एरो की जो लेंथ है, ठीक है, लेंथ आपको बताती है magnitude of vector. Magnitude of vector means vector की जो न्यूमेरिकल वैल्यू है वो कितनी है। एंड ये जो एरो है, हेड है, ये इंडिकेट करता है डायरेक्शन को, ठीक है। ये क्या इंडिकेट करता है? डायरेक्शन को। सिंपली अगर आपको कहें कि आपने एक बॉक्स पर फाइव न्यूटन का फोर्स लगाया, ठीक है, फाइव न्यूटन का फोर्स लगाया ईस्ट में, ठीक है। तो आपको डायरेक्शंस तो पता होंगी, डायरेक्शन होती है राइट में ईस्ट होता है, ठीक है, इसके अगेंस्ट लेफ्ट में वेस्ट, ठीक है, upward north and this is south. इस तरह से हम डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं। तो हमने फाइव न्यूटन का फोर्स ईस्ट डायरेक्शन में लगाया, मीन्स इस तरह से मैंने एक एरो को रिप्रेजेंट कर दिया। अब ये फाइव न्यूटन को हम कैसे मेजर करें, ठीक है, क्योंकि हमारे पास जो स्केल है वो तो मीटर में है, ठीक है, सेंटीमीटर में है। तो हम क्या करते हैं, हम वन मीटर को वन न्यूटन कंसीडर कर लेते हैं, ठीक है। सो फाइव मीटर हमारी जो स्केल है उसमें फाइव मीटर का जो मेजरमेंट होगा वो फाइव न्यूटन, तो इतना हम मेजर करके और ये एरो बना देते हैं, ठीक है। तो ये हमारा रिप्रेजेंट करता है फाइव न्यूटन और डायरेक्शन ईस्ट, ईस्ट डायरेक्शन इसी साइड है, तो ये आपका हेड डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है ईस्ट। अच्छा, हम हर क्वांटिटीज को इस तरह से लेंथ के अकॉर्डिंग एरो में रिप्रेजेंट करेंगे तो ऐसा नहीं है, ठीक है। इसे सिंपल करने के लिए हमने क्या कहा कि आपका जो फोर्स है वो फाइव न्यूटन ईस्ट में है, ठीक है, फाइव न्यूटन ईस्ट में है, तो हमने इस क्वांटिटी पे physical quantity, सो हमने एफ के ऊपर इस तरह से एरो बना दिया, तो इसका मतलब है ये आपका वेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। किसी बुक में, आपकी एनसीईआरटी की बुक में इसे बोल्ड फेस में भी डिनोट किया गया है, ठीक है। तो अगर आपको बोल्ड फेस में भी दिखे तो आप समझ जाइए कि this is a vector quantity, okay. And इस तरह से एरो में रिप्रेजेंट हो, so it is also in the form of vector, okay. अब इस तरह से अगर आपको vector quantities को एक ब्रैकेट में क्लोज कर दें, ठीक है, इसका मतलब है मोड ऑफ एफ, तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है, तो ये रिप्रेजेंट करता है वैल्यू को, ठीक है, मीन्स फाइव न्यूटन ओनली जो वैल्यू है, ओनली मैग्नीट्यूड है, उस चीज को रिप्रेजेंट करता है मोड, ठीक है। Mod of F is equal to five newton, यहाँ डायरेक्शंस मैटर नहीं करती, ठीक है। ये जो रिप्रेजेंटेशन है ये ओनली मैग्नीट्यूड का है, बट अगर आपको एरो भी दिया गया है, ठीक है, तो ये रिप्रेजेंट करता है magnitude as well as direction, ठीक है, ये दोनों चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है arrow, and this is only magnitude, okay. इसे आप इस तरह से ओनली एफ लिखें तो भी आप समझ जाइए कि दिस इज अ मैग्नीट्यूड, ठीक है। ओनली आपका एफ कंसिडर किए तो भी आप इसे मैग्नीट्यूड ही समझे। Okay, so this is the basic representation of vectors. Now we are going to deal some types of vectors.
Types of vectors. Okay, so generally काफ़ी सारे टाइप्स के vectors होते हैं, तो वन बाय वन हम इसे देखते हैं। ठीक है, types of vectors. First one is equal vector. ठीक है, इक्वल vectors. इक्वल वेक्टर क्या होते हैं? सो इक्वल वेक्टर में मैग्नीट्यूड इक्वल होता है। ठीक है, equal magnitude as well as same direction. ठीक है, सेम डायरेक्शन होंगे। एंड एक और पॉइंट यहाँ ऐड हो जाता है, दैट इज सेम यूनिट। ठीक है, अगर आपकी यूनिट सेम नहीं हुई तो वो इक्वल वेक्टर नहीं है। जैसे आपने सपोज आपने एग्जाम्पल ले लिया फाइव के जी ईस्ट, ठीक है, एंड अगेन वेक्टर ए ही है आपका। ठीक है, ये आपका वेक्टर बी है और इसकी वैल्यू है फाइव के जी ईस्ट। ओके, सो आप देख रहे हैं दोनों का मैग्नीट्यूड फाइव के जी फाइव के जी सेम है and direction will be also same. ठीक है, so, so we can say vector A is equals to vector B and also mod of A means magnitude of A is equal to magnitude of B. ठीक है, ये आपको पॉइंट्स क्लियर है। अच्छा, यहाँ पर तो सेम यूनिट थी, अगर आपको फाइव के जी और फाइव मीटर दे दें, ठीक है, और ये आपकी क्वांटिटीज क्या है, डिफरेंट है, सेम यूनिट नहीं है यहाँ, तो ये आपका इक्वल वेक्टर नहीं होगा। चाहे डायरेक्शन सेम है, चाहे मैग्नीट्यूड सेम है, बट यूनिट सेम नहीं है, तो वो इक्वल वेक्टर नहीं होगा। ठीक है, इक्वल वेक्टर क्लियर है यहाँ से आपको। And second one is unequal vector. ठीक है, अनइक्वल vectors. अनइक्वल vectors में या तो आपके मैग्नीट्यूड सेम है, ठीक है, या तो आपको मैग्नीट्यूड सेम होगा, डायरेक्शन डिफरेंट होगी, ठीक है, डायरेक्शन डिफरेंट होगी, या फिर एक और कंडीशन ले लें कि डायरेक्शन सेम हो जाए और मैग्नीट्यूड डिफरेंट हो जाए, मैग्नीट्यूड डिफरेंट हो जाए, तो फिर आपके जो vectors हैं वो अनइक्वल वेक्टर होंगे। ठीक है, सपोज आपने वेक्टर ए को फाइव के जी ईस्ट में लगा दिया, ठीक है, एंड वेक्टर बी को फाइव के जी वेस्ट में, ठीक है। अब यहाँ से डायरेक्शंस तो डिफरेंट है, that means vector A is not equal to vector B, ठीक है, बट मैग्नीट्यूड सेम है, सो हम कह सकते हैं magnitude of A is equals to magnitude of B. Okay, तो यहाँ पर एक भी अगर कंडीशन फॉलो नहीं होगी, so we have to call is unequal vectors. Okay, next one is parallel vector. ठीक है, third is parallel vector. Parallel vectors क्या होते हैं? पैरेलल वेक्टर सिंपली अगर आपके पास टू vectors हैं और वो इस तरह से एक दूसरे को कॉन्साइड करें, या फिर हम बोल सकते हैं उनके बीच का जो एंगल हो वो ज़ीरो डिग्री, ठीक है, देन जो vectors होंगे that is called parallel vector. ठीक है, पैरेलल वेक्टर की कंडीशन क्या है? दोनों vectors, vector A and vector B के बीच का जो एंगल है वो ज़ीरो डिग्री होना चाहिए। एंड डायरेक्शन क्या होनी चाहिए पैरेलल वेक्टर में? डायरेक्शन सेम होगी। ठीक है, डायरेक्शन क्या होगी? सेम होगी, चाहे मैग्नीट्यूड डिफरेंट हो बट डायरेक्शन सेम होगी and theta will be zero degree. Okay, now anti parallel vectors. ठीक है, सो एंटी पैरेलल vectors क्या होंगे? इसमें सिंपली इसका ऑपोजिट होगा। अपोजिट में ये है कि इसमें जो एंगल है, थीटा की जो वैल्यू है वो आपका 180 डिग्री होगा। कैसे कैसे? तो देखिए आप, ये इस तरह से आपका फर्स्ट वेक्टर ए है एंड इसके जस्ट ऑपोजिट में वेक्टर बी है। इन दोनों के बीच का जो एंगल है दैट इज 180 डिग्री। ठीक है, और इनकी जो डायरेक्शंस है वो ऑपोजिट है। सो एंटी पैरेलल vectors की कंडीशन ये होती है कि इसमें थीटा की वैल्यू 180 डिग्री होती है एंड डायरेक्शंस क्या होंगी? ऑपोजिट। ओके, डायरेक्शंस ऑपोजिट होगी। इस तरह के vectors को हम एंटी पैरेलल वेक्टर कहते हैं। ठीक है, next one is collinear vector. Collinear vector, collinear vector वो होते हैं जो कि सेम लाइन में हो। ठीक है, आपके पास अगर एक लाइन ड्रॉ की हुई है और इस लाइन में वेक्टर ए है एंड आल्सो इस लाइन में वेक्टर बी भी है, तो इन दोनों vectors को हम कोलिनियर vectors कहेंगे। Okay, now next is coplanar. Coplanar क्या होगा? तो कोप्लानर में ये होता है कि यहाँ टू vectors सेम प्लेन में होते हैं। ठीक है, two vectors always, two vectors always in a same plane. ठीक है, जब दो वेक्टर सेम प्लेन में हो तो उन vectors को क्या कहेंगे? कोप्लानर वेक्टर। जैसे हमने ये वेक्टर टू vectors ले लिए, ठीक है, vector A and vector B. अब यहाँ पर ये जो आपका शीट दिख रहा है वो प्लेन है, तो प्लेन में है, वेक्टर ए भी है, वेक्टर बी भी है। ठीक है, अब इसी vectors को इस तरह से कर दे तो प्लेन के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा। ठीक है, बट टू vectors हमेशा ऑलवेज सेम प्लेन में रहते हैं। बट अगर आप थ्री vectors ले लें, ठीक है, मीन्स एक और वेक्टर, ये टू vectors तो लिए ही हैं, एक और थ्री vectors ले लें तो ये आपको इस प्लेन में नहीं दिखेगा। ठीक है, तो ये ज़रूरी नहीं है, इस तरह से आपने अगर रिप्रेजेंट किया है तो तो वो थ्री vectors भी सेम प्लेन में होंगे, बट अगर आपने इस तरह से तीनों vectors को अरेंज करते हैं तो ये टू vectors तो सेम प्लेन में है, बट ये थर्ड वेक्टर सेम प्लेन में नहीं है। तो इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब ये है कि थ्री vectors, थ्री vectors may और may not be, be in the same plane, ठीक है, in the same plane. Okay, next है, नेक्स्ट वेक्टर है कॉन्क्यूरेंट वेक्टर, ठीक है, कॉन्क्यूरेंट vectors. कॉन्क्यूरेंट वेक्टर का सिंपल मीनिंग है कि अगर आपके पास टू और मोर देन टू vectors हैं, ठीक है, मीन्स हम A B C three vectors ले लेते हैं, ठीक है, more than three, more than two हो गए, थ्री vectors हैं आपके पास और तीनों vectors सेम पॉइंट पर मीट हो रहे हैं, सेम पॉइंट पर, एक पर्टिकुलर पॉइंट पर इंटरसेक्ट हो रहे हैं। ओके, सो इसे बोलेंगे आप concurrent vector. Vector A, vector B and also vector C, ठीक है, is the intersect at the same point, ठीक है, the three vectors are intersect at the same point, so it is called concurrent vector. Okay, next one is eighth zero vector, ठीक है। जीरो वेक्टर क्या होता है? सो जीरो वेक्टर में आपका जो मैग्नीट्यूड है, किसी भी वेक्टर का मैग्नीट्यूड अगर जीरो हो जाए, so it is called zero vector. And zero vector की डायरेक्शंस जो हैं वो आर्बिट्रेरी होती है, ठीक है। आर्बिट्रेरी मीन्स किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है। Okay, so this is called zero vector, ठीक है। मीन्स अगर आप वेक्टर ए का जीरो में मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको क्या मिलेगा? जीरो वेक्टर, ठीक है। इसे आप डिटेल में आगे के lecture में समझेंगे। And last one is unit vector. Unit vector is very important, ये आपका बहुत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसे अभी तो मैं एक दो पॉइंट में समझा देती हूँ, बट हम जब रिजोल्यूशन ऑफ vectors पढ़ेंगे तब इसका डिटेल में स्टडी करेंगे। Okay, unit vector, unit vector क्या होते हैं? सो यूनिट वेक्टर में मैग्नीट्यूड की वैल्यू हमेशा वन होगी, ठीक है। यूनिट का मतलब ही क्या होता है? वन। मीन्स जिस वेक्टर की मैग्नीट्यूड वन होता है उसे आप यूनिट वेक्टर कहते हैं, ठीक है। मीन्स सिंपली अगर आपने एक्स वाई प्लेन में, ये आपका एक्स एंड ये आपका वाई एक्सिस है, ठीक है, यहाँ पर आपने वेक्टर ए लिया है, ठीक है। वेक्टर ए को आप सपोज करते हैं कि इसका जो लेंथ है वो फाइव सेंटीमीटर है, तो हमने वन सेंटीमीटर में डिवाइड कर लिया, तो ये जो सिंगल सेंटीमीटर है मीन्स वन यूनिट है, that is called, called unit vector. ठीक है, ये क्या होता है, यूनिट वेक्टर, और इसे आप रिप्रेजेंट करते हैं कैप के थ्रू। ठीक है, अगर आपको ए यूनिट वेक्टर निकालना है सो ए कैप से यूनिट वेक्टर को रिप्रेजेंट किया जाता है, और इसका जो फॉर्मूला है that is called A vector divided by A mod. ठीक है, means magnitude of A. So इस तरह से आप यूनिट वेक्टर को फाइंड कर सकते हैं। Unit vector A is equals to vector of A upon magnitude of A. इस फॉर्मूले के थ्रू आप यूनिट वेक्टर डिफाइन कर सकते हैं। यूनिट वेक्टर जनरली डायरेक्शंस के लिए होता है। ठीक है, मेनली ये किसके लिए दिया जाता है, डायरेक्शंस के लिए। It is represent only for direction, क्योंकि अगर आपके, आपको दिया है कि यहाँ फाइव सेंटीमीटर का जो वेक्टर है उसका यूनिट आपने लेंथ ले लिया, अब यूनिट जो लेंथ है वो भी along the direction of A vector है। ठीक है, अगर आपने इस डायरेक्शन में वाई डायरेक्शन में बी वेक्टर ले लिया और इसका यूनिट वेक्टर निकाला, ठीक है, सो इसे कहेंगे unit vector along the B direction. ठीक है, मीन्स यूनिट वेक्टर की जो डायरेक्शन होगी वो अलोंग द बी वेक्टर होगी। ठीक है, तो ये सिंपली यूनिट वेक्टर का कॉन्सेप्ट है, इसका मैग्नीट्यूड वन होता है और ये जनरली यूज किया जाता है डायरेक्शंस को फाइंड करने के लिए। ठीक है, इसको आप ए कैप से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका फॉर्मूला होता है A cap is equals to A vector divided by magnitude of A. Okay, so this is all about the lecture number first. Lecture number first में हमने क्या-क्या सीखा, तो हमने वेक्टर क्वांटिटीज़ को हम क्यों यूज़ करते हैं, वेक्टर क्वांटिटीज़ क्या होती हैं, स्केलर क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटीज़ में डिफरेंस क्या होता है, Representation of vectors क्या होते हैं, Types of vectors क्या होते हैं, ऐसे सभी पॉइंट्स को हमने आज के इस वीडियो लेक्चर में कंप्लीट किया है। I hope आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। ठीक है, इसके सभी पॉइंट्स क्लियर, क्योंकि ये जो है ये बेसिक है, इसके बाद का जो लेक्चर होगा वो इन्हीं बेसिक चीज़ों पर डिपेंड होगा। ठीक है, तो ये आपको चीज़ें आने चाहिए और उसी पर बेस्ड हम नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर टू लेकर आएंगे, जो कि आपको लेक्चर टू तो एक छोटा सा लेक्चर होगा, उसमें आपको एंगल के बारे में बताऊंगी एंड पैरेलल शिफ्टिंग के बारे में बताऊंगी। बट लेक्चर थ्री जो है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाला है। ठीक है, उसमें हम लॉ ऑफ एडिशन, ठीक है, triangle law and parallelogram law किस तरह से ग्राफिकल मेथड के थ्रू रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, अभी हम ग्राफिकल ग्राफ्स के थ्रू हम कैसे इन एडिशंस को रिप्रेजेंट करते हैं वो हम नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर थ्री में सीखेंगे। ठीक है, ओके, तो आज के लिए इतना ही। हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। नेक्स्ट वीडियो में और भी आपके साथ इंटरेस्टिंग चीज़ों पर डिस्कस करेंगे एंड मिलते हैं। तब तक keep watching and keep learning. Thank you so much.